हे गाइस, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? और आज फाइनली हम लोग जा रहे हैं वापस गुजरात। मौसम बहुत ख़राब था, बारिश भी बहुत पड़ रही थी और हवा बहुत तेज़ थी। तो मैंने जो ये ब्लॉग बनाया, ये मतलब जो मेरे पास मेरा बेटा रहता है उसका हुआ है मुंडन। तो सब लोग बोलते हैं कि आपके पास बड़ा है, छोटा कहाँ है, कैसा है। तो बस मैंने वही आपको मतलब दोनों को दिखाया है, क्योंकि पूरे वीक जब इतना मैं गाँव रही हूँ, ये दोनों एक साथ रहे हैं अपनी दादी के घर। तो ज़्यादा कुछ तो नहीं दिखा पाई, बस इनके बाल जिस दिन उतरे थे उस दिन की थोड़ी क्लिप मेरे पास थी तो मैंने वो इंक्लूड कर दी हैं, तो आप देखिएगा ज़रूर। और आज मैं अपना कुछ ऐसा नहीं दिखाऊंगी, क्योंकि जब इनके बाल उतरे थे तो मैं, हम लोग नहीं साथ में गए थे, क्योंकि अचानक ही इन लोगों की प्लानिंग बन गई बच्चों के बाल निकलवाने की, तो इसलिए ये लोग मतलब मेरी जो सिस्टर है उसकी फैमिली गए थे। और उस दिन भी बारिश हो रही थी, मतलब मौसम बहुत ख़राब था, तो अचानक में ये लोग निकले। तो ये जो मैं अभी आपको जो दिखा रही हूँ रास्ता, ये हरिद्वार का जाता हुआ है, क्योंकि पहाड़ी इलाका है तो आपको पहाड़ दिखाई देने स्टार्ट हो जाएंगे इसमें। और अभी बारिश का मौसम है तो लोग कम घूमने जाते हैं, बाकी जब गर्मियाँ होती हैं तो बहुत भीड़ भाड़ रहती है, क्योंकि पहाड़ी इलाका है तो घूमने लायक अच्छा है। जैसे ऋषिकेश पड़ता है उधर ही, तो वो भी अच्छा घूमने का एरिया है, मतलब लोग घूमने जाते हैं स्पेशल। और मौसम वैसे भी ख़राब था उस दिन, बहुत मौसम ख़राब था, बारिश का था। और पहाड़ों पे तो क्या होता है, बारिश मतलब आती रह आती है जाती है, क्योंकि पहाड़ी इलाके में बारिश का कोई भी ठिकाना नहीं होता है। और ये आपको पहाड़ दिखाई देने स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि इन लोगों ने हरिद्वार में एंट्री कर ली है। मैं, हम लोग नहीं गए थे तो इसलिए जो उन लोगों ने मुझे क्लिप दी मैंने वही इसमें इंक्लूड की है जो मेरी सिस्टर ने डाली है। और क्या था, बारिश में जो पानी आता है गंगा जी में, जल आता है, वो इस टाइम गंदा होता है, यानी कि धुंधला जैसे मट्टी होती है ना उस टाइप का होता है, क्योंकि ऊपर पहाड़ों पे बारिश होती है और जो पानी आता है पहाड़ों पे से वो इसी तरह का आता है। वरना अगर आप किसी और बारिश के बिना जाओ, बरसात में ना जाके वैसे जाओ, तो पानी बहुत साफ़ आता है, एकदम क्लियर आपको दिखाई देता है। पर इस टाइम में पानी ऐसा ही आता है, इसलिए कम लोग इस टाइम में जाते हैं। और ये देखो मेरा बड़ा बेटा जो मेरे पास रहता है उसके बाल निकल रहे हैं, और ये इसने बाल निकलवाते टाइम इतना परेशान किया, मतलब इतना रोया, बहुत मतलब बहुत मुश्किल में इसने बाल निकलवाए अपने। और ये जो जिन्होंने ले रखा है, ये मेरे बेटे की जो बड़ी मम्मी है, यानी कि मेरी सिस्टर की जेठानी है, उन्हीं के पास बचपन में भी ये इन्हीं के पास रहा है। तो क्योंकि जब छोटे थे तो इन, इसको इन्होंने ही रखा अपने पास।
तो वो इसके बाल निकल रहे हैं। हालाँकि बुआ निकलवाती हैं, पर अचानक से इन लोगों की प्लानिंग हो गई है तो बच्चे के मतलब चोटी रुक गई है। जब इसकी अगली बार जब इनके बाल उतरेंगे तो इनकी बुआ निकलवाएँगे, क्योंकि मेरे यहाँ जो बाल निकलते हैं वो बुआ निकलवाती हैं। पर देश हो रहे थे तो इसलिए इनके बाल जल्दी निकलवाने पड़े हैं, क्योंकि ये दो महीने बाद दो साल के हो जाएँगे और इसको मुझे वापस लाना था। तो इसलिए इनकी प्लानिंग बहुत जल्दी में हुई तो इनकी बुआ भी नहीं आ पाई थी। तो पर इनके थोड़े से बाल रुकवा दिए हैं कि दोबारा जो निकलेंगे वो इनकी बुआ ही निकलवाएँगी। पर इसने बाल निकलवाते टाइम बहुत परेशान किया था, कितना रो रहा था, देख के मुझे खुद अच्छा नहीं लग रहा। और गाइस जो ये मेरा वीडियो आ रहा है ना, ये इन लोगों ने फ़ोन खड़ा करके बनाया है तो इस वजह से थोड़ा मतलब वीडियो सही नहीं चल रहा है। और ये देखो छोटा वाला, छोटे वाले का तो पता ही नहीं चला उसने कब बाल निकलवा दी, क्योंकि वो बहुत मस्त है, एकदम देखो हँसते हँसते बाल निकलवा रहा है। और थोड़ा मेरा बेटा ये मतलब हेल्दी है, मेरा जो बड़ा बेटा है मेरे पास उससे थोड़ा सा हेल्दी है और खुश रहता है। देखो एक बार भी वो बिल्कुल नहीं रोया कि उसके बाल निकल रहे हैं। ये उसकी बड़ी मम्मी है। तो इतना खुश था बाल निकलवाते टाइम, पता नहीं उस, उसको तो रोना ही नहीं आया, पर बहुत क्यूट है। तो गाइज़ आप मेरा वीडियो ज़रूर एंजॉय कीजिएगा और अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। बस मैंने ये वीडियो जो मतलब लोग डाला है बस इसीलिए डाला है कि लोग पूछते रहते हैं कि इसका छोटा ये बड़ा है या छोटा है, छोटा वाला है तो कहाँ है, कैसा है। तो आप ये देखो ये छोटा वाला है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और आप इंजॉय कीजिएगा। ये देखो दिखाई नहीं, ये मतलब जब वीडियो बनाया ना वो प्रॉपर ढंग से मतलब किसी को नहीं मालूम था कि मैं यूट्यूब पे डालूँगी या मतलब इसका ब्लॉग बनाऊँगी, पर मुझे लगा कि मैं डाल देती हूँ दोनों बच्चे साथ में, इसलिए किसी ने मतलब अच्छे से नहीं बनाया, पर आप इंजॉय कीजिए, जैसा था मैंने वैसा डाल दिया। देखो बिल्कुल भी नहीं रोए, मस्त है ये वाला तो बिल्कुल मस्त रहता है, एकदम खुश रहते हैं। बड़ा वाला थोड़ा परेशान करते हैं पर ये इतना परेशान नहीं करते। देखो ये पीछे इनकी थोड़े से बाल जो है चोटी रुकवा दी गई है कि इनकी बुआ इनके बाल निकलवाएंगी, क्योंकि क्या दो साल के में बाल नहीं निकलते तो इस रीज़न से इनके बाल निकल गए। और तो गाइज आप एंजॉय कीजिए और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अब मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलती हूँ आपको अपने नए वीडियो के साथ। तो स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।